Hello dosto, कैसे आप लोग। Welcome to my YouTube channel T.m.MEMORIAL में। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में Jharkhand polytechnic entrance exam 2019 जो कि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर रहे थे, आज chemistry का सॉल्व करेंगे 25 क्वेश्चन। ये वीडियो पार्ट वन है, पार्ट टू में बचे हुए 25 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इससे पहले मैं physics का वीडियो बना चुका हूँ, अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपको करना क्या है, नीचे दिए गए लाइक बटन पर क्लिक करके वीडियो को लाइक करना है, जैसा कि मैं कर रहा हूँ। रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करना और पास बने बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करना है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों ये क्वेश्चन सेट सेट ए का है, Jharkhand politechnic 2019 का सेट ए क्वेश्चन है। तो चलिए पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो पहला है gas dash gas is liberated when zinc is treated with H two S O four. तो ये रिएक्शन आपको याद होगा क्लास टेन में, Z N plus H two S O four, ये एसिड है और ये मेटल है। तो जब भी मेटल और एसिड रिएक्ट करता था तो salt solution plus H two gas release होता था। आप ये पढ़े भी होंगे क्लास टेन में। तो आंसर क्या हो जाएगा, कौन सा गैस रिलीज होगा, तो C number option H two gas. Next question देखते हैं, quick lime is, quick lime क्या होता है, तो आपको सिंपल याद याद होगा, याद करने वाली चीज़ है एसिड बेस का C A O A number quick lime. और इसे क्या, जो C A O H whole two रहता है यहाँ पे सी ऑप्शन में, इसको कहते हैं स्लैग्ड लाइम, स्लैग्ड लाइम, ठीक है, आप देख लीजिएगा। Next question, slaked lime react slowly with C O two in air to form a thin layer of. Slaked lime अभी बताया C A O H whole two को ज, जब सी ओ टू पास करवाएंगे, इस इससे सी ओ टू पास करवाएंगे तो ये कौन सा लेयर फॉर्म कर देगा, calcium carbonate, option number D. Next question, during respiration combine dash combines with oxygen. तो हम लोग सांस लेते हैं, हम लोग का खाना पचता है तो हम लोगों को एनर्जी मिलता है, हम लोगों को ग्लूकोज, हमारे शरीर में ग्लूकोज बनता है तब ना एनर्जी मिलता है। तो आंसर सिंपली कौन सा हो जाएगा, C number glucose. Next question, colour of ferrous sulphate crystals. तो ये लॉजिक का बात है, सल्फेट का जनरली कलर क्या होता है, ग्रीन, इसलिए फेरस सल्फेट का कलर क्या होता है, बी नंबर ग्रीन। आप देख लीजिएगा, ये याद करने वाला चीज़ है, याद रखिएगा दोस्तों, ये सब कलर बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं इस एग्जाम के लिए, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए कलर chemistry में बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। Next question, when lead nitrate is heated emission of dash occurs. तो जब भी लीड नाइट्रेट को हीट करते हैं, लीड नाइट्रेट यानी P B N O three, P B N O three, ठीक है, P B N O three को जब भी हीट करेंगे तो क्या क्या निकलेगा, NO2 brown fumes के तरह निकलेगा, ठीक है। NO2 B number option, NO2, NO2 brown fumes इसको कहते हैं। ये रिएक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ब्राउन फ्यूम जो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड होता है वो ब्राउन फ्यूम की तरह रिलीज होता है। Next question, Na2SO4 plus BaCl2 plus gives BaSO4 plus 2 NaCl is an example of. तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ये किसका एग्जाम्पल है? डबल डिस्प्लेसमेंट का। ये इसका जगह छीनता है, ये इसका जगह छीनता है, बेरियम इसका, तो ये सब डबल डिस्प्लेसमेंट होता है, आप टेंथ क्लास से पढ़े होंगे चैप्टर वन में। Next question, chips manufacturers usually flush bags of chip with, तो जो चिप मैन्युफैक्चर जो चिप्स बनाता है वो चिप्स के पैकेट के अंदर कौन सा गैस भरेगा? नाइट्रोजन भरेगा, उसको रैंसिड होने से बचाएगा, जो उसके अंदर जो होता है रैंसिड होने से बचाता है, जो चिप्स के अंदर जो सामान भरी होती है उसे रैंसिड होने से बचाता है। उसे हवा लग जाएगा तो अगर कोई और गैस भरेगा तो वो उसी सामान से रिएक्ट कर जाएगा, इसलिए नाइट्रोजन गैस जो कि रिएक्ट नहीं करता है इसलिए उसी को पैक करते हैं, इनर्ट गैस भी इसे कहते हैं। तो आंसर हो जाएगा B. Next question, on passing excess of carbon dioxide through lime water dash is obtained. तो देखो लाइम वाटर जैसे कि C A O H whole O H को बोले थे होल टू को, जब सी ओ टू किए तो सी ए सी ओ थ्री बना, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बोल रहे हैं एक्सिस ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, अब जैसे सी ओ सी ओ थ्री बन गया उस आ, पास करने से, अब एक्सिस ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड बोल रहा है तो इससे क्या बन जाएगा, डी नंबर ऑप्शन बन जाएगा, कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट बन जाएगा, ठीक है। एक्सिस ऑफ जब कार्बन डाइऑक्साइड पास करेंगे लाइम वाटर में तो कैल्शियम हाइड्रो हाइड्रोजन कार्बोनेट बनेगा। ये याद रखिएगा दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। Next question, dash solution does not conduct electricity. अब कौन सा सॉल्यूशन इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करता है? सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH जो होता है, NaOH, जब इसको वाटर में मिलाएंगे तो Na प्लस और OH माइनस यानी आयन में ये भी बदल जाएगा, तो ये आयन बन गया यानी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगा। उसी तरह कैल्शियम हाइड्रोक्साइड भी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगा, HCl भी करेगा, लेकिन ग्लूकोज नहीं करेगा, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, C. Next question, the pH of blood is, pH of blood क्या होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, किसी भी दोस्तों किसी भी polytechnic एग्जाम के लिए, चाहे वो बिहार का हो चाहे उत्तर प्रदेश का हो, पीएच बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए आप पीएच जरूर याद कर लीजिएगा। इसका आंसर होगा C number option. Next question, our stomach produces dash acid which helps in the, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इजी भी है, तो ऑप्शन नंबर डी, हमारे पेट में HCl होता है जो हमारे खाना पचाने के लिए भी काम होता है, बैक्टीरिया जर्म्स अगर इंटर कर जाए गलती से तो उसे भी मारने के लिए काम आता है। Next question, Stinging hair of nettle leaves, जब भी हमें चींटी वगैरह काटता है तो कौन सा एसिड वो हमें हमारे अंदर रिलीज कर देता है? मिथेनोइक एसिड। इसे एक और नाम से जानते हैं फॉर्मिक एसिड, ठीक है, सिक्स क्लास में भी पढ़े होंगे फॉर्मिक एसिड, तो अभी भी जान लीजिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बी नंबर फॉर्मिक एसिड, ठीक है। Next question, baking soda is, baking soda, baking soda class ten का चैप्टर टू एसिड बेस में था। बेकिंग सोडा का फॉर्मूला क्या होता है? बहुत ईजी है, जल्दी से कमेंट करिए दोस्तों, अगर आता हो तो कमेंट कीजिए, नहीं होता तो मैं बता देता हूँ। बेकिंग सोडा क्या होता है? N A H C O three, इसको बोलते हैं सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। तो देखिए ये किस ऑप्शन में है, तो बी ऑप्शन में आंसर हो जाएगा B. Next question, dash is used in the manufacture of borax. तो इसका आंसर होगा A, washing soda. Washing soda sodium compound बनाने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है और बोरेक्स एक तरह का सोडियम कंपाउंड है, इसलिए वॉशिंग सोडा आंसर होगा A number, A A number answer होगा। Next question, plaster of Paris is, plaster of Paris आपको ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको याद होगा। आंसर क्या होता है? C A S O four dot half H two O. जब जिप्सन, जब जिप्सन को जब हीट करते हैं हंड्रेड डिग्री सेल्सियस में, यानी three hundred seventy three kelvin पर, जिप्सम का फॉर्मूला क्या होता है? C A S O four dot two H two O. जब इसको हीट करेंगे हंड्रेड डिग्री सेल्सियस में तो इसका जो ये one whole one by two water उड़ जाता है और बचता क्या है? C S O four dot half H two O, और वो क्या कहलाता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है, इसलिए आंसर हो जाएगा सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, the ability of metals to be drawn into thin wires is, तो कितना इजी क्वेश्चन है। अगर किसी भी पतले तार को बदलने में उसको प्रोसेस, उसको क्या कहते हैं? किसी भी मेटल को थिन वायर में बदलने का प्रोसेस क्या कहते हैं? डक्टिलिटी, उसका ये प्रॉपर्टीज होता है, ठीक है, मेटल का। Next question, the most malleable कौन सा होता है? मोस्ट मेलिएबल जिसको थिन सीट में बदला जा सकता है, थिन सीट में, थिन तार में, जो भी बोलो, तो इसमें सबसे आ, कौन सा है मेलिएबल? तो ए नंबर गोल्ड। गोल्ड को अगर एक ग्राम गोल्ड से हम दो किलोमीटर तक का तार पे कन्वर्ट कर सकते हैं, दो किलोमीटर का तार पे। इसलिए तो लोग ज्वेलरी वगैरह में गोल्ड, गोल्ड को ही पसंद करते हैं, उसको वो पतले पतले तार जैसा बना सकते हैं गोल्ड को, इसलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash is non metal but it is lustre. Very very important, exception है नॉन मेटल का, तो कौन सा है जल्दी बताइए, बहुत ही इजी सवाल है, कमेंट कीजिए दोस्तों, क्या होगा जल्दी कीजिए, क्या होगा इसका आंसर? डी, आयोडीन। आयोडीन क्या है? नॉन मेटल है लेकिन लस्ट्रस है, लस्ट्रस यानी शाइनिंग करता है, चमकता है मेटल की तरह।
Next question, dash does not react with cold water. कौन कोल्ड वाटर से रिएक्ट नहीं करता? तो ये फॉर्मूला फिर से देखिए, क ना का मग अल, ठीक है। तो पोटेशियम सबसे रिएक्टिव है तो ये कोल्ड वाटर से रिएक्ट करेगा, सोडियम भी रिएक्ट करेगा, कैल्शियम भी रिएक्ट करेगा, मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम। तो यहाँ पे मैग्नीशियम दिया है इसलिए आंसर मैग्नीशियम होगा। जो सबसे नीचे आएगा वही कोल्ड वाटर से रिएक्ट नहीं करेगा। अगर एल्यूमिनियम दिया रहता तो एल्यूमिनियम भी होता, ठीक है। इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, C number magnesium. Next question देखते हैं, Manganese react with very dilute HNO3 to evolve dash gases. Manganese HNO3 metal से जब रिएक्ट करता है तो H2 गैस रिलीज नहीं करता, लेकिन मैग्नीशियम और मैग्नीज डिल्यूट HNO3 से रिएक्ट करेगी तो जरूर हो जाएगा। तो आंसर क्या होगा, H2 gas. Next question, the order of reactivity, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट। इसका ट्रिक मैंने बताया था, क, क ना का मग अल जने फेक पे भी, हाइड्रोजन कॉपर फिर सोना चांदी और प्लेटिनम, ठीक है। तो ये हो गया, ये ट्रिक है मेरा। आप देख लीजिए, कनाका यानी पोटेशियम, सोडियम, कनाका मगल, कनाका मगल, जने फेक पे भी, हाइड्रोजन कॉपर सोना चांदी प्लेटिनम। ये ट्रिक है दोस्तों, आप याद रख लीजिएगा। तो इस ट्रिक के माध्यम से आप इस पे आप खुद से चूज कीजिए, देखिए कौन सा आंसर होगा। जल्दी अगर आप कमेंट कर सकते हो तो जल्दी कमेंट कीजिए। आंसर होगा बी। क्या होगा, बी, मैग्नीशियम एल्यूमिनियम जने फेक। तो सब कुछ उसी तरह है, कनाका मग और जने फेक, ये सीरीज में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीनाबार इज क्या होगा, जल्दी बताइए, किसका और है सीनाबार। इसका भी ट्रिक मैंने आपको बता, मैं आपको बता देता हूँ। सीनाबार यानी ज-, आप जब भी सिनेमा देखने जाएंगे तो आपका मम्मी पापा का क्या हो जाएगा, पारा एकदम हाई हो जाएगा। और पारा को क्या बोलते हैं, मर्क्यूरी। मर्क्यूरी का फॉर्मूला क्या होता है, एच जी। और सल्फाइड को आप तुक्का भी मार सकते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा, सी। आंसर करेक्ट कौन सा होगा, सी नंबर होगा, है मर्क्यूरिक सल्फाइड, ठीक है। Next question, sulphide ores are converted into oxides by, तो सल्फाइड ओर्स किससे कन्वर्ट होता है, सिंपल रोस्टिंग प्रोसेस से, आपको याद होगा, या फिर कर सकते हैं एक, एक और ट्रिक है इसका, R S C C, R S का सी सी, आर से रोस्टिंग सल्फाइड ओर्स को हटाने के लिए और सी से कैल्सिनेशन कार्बोनेट ओर्स को हटाने के लिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आंसर क्या हो जाएगा, roasting process, D number. Next question, F E two O three plus ये किसका, इस रिएक्शन को क्या कहते हैं? Thermite reaction. Very very important है दोस्तों, ये किसी भी एग्जाम के लिए कुछ कुछ क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, इसलिए आप हमेशा याद रखिएगा, किसी भी एग्जाम का हो, किसी भी स्टेट का polytechnic exam हो, ये सब कुछ कुछ क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए क्या होगा आंसर? बी होगा, थर्माइट रिएक्शन। ये रिएक्शन पटरी को जोड़ने का भी काम आता है, लोहा को पटरी अगर कहीं टूट जाता है तो इसी रिएक्शन से उसको जोड़ते हैं। तो आज इस वीडियो में इतना ही, ये पार्ट वन था, नेक्स्ट वीडियो पार्ट टू बचा हुआ 25 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों अगर आप वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल के साथ बने रहें। आपको polytechnic और क्लास टेन का पूरा सिलेबस इस चैनल पर पढ़ाएंगे, बस आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज धन्यवाद दोस्तों, आज इस वीडियो में इतना ही।